पदमपत सिंघानिया में Bharat model United Nations Atmanirbhar Bharat the rise of India कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में नमामि गंगे प्रोजेक्ट के डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर सुशांत शुक्ला ने मेंबर्स से विचार विमर्श किया। उन्होंने पदमपत सिंघानिया में पढ़ने वाले छात्रों से बातचीत भी की, साथ ही नमामि गंगे प्रोजेक्ट को लेकर चर्चा की। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में उन्होंने बच्चों को संबोधित करते हुए नए भारत श्रेष्ठ भारत विषय पर भी जनता के साथ चर्चा की।
क्या करना है, रिप्लिकेट कैसे करना है?
उन्होंने कहा कि देश का भविष्य देश का यूथ मजबूत हाथों में। वहीं सभी छात्रों ने कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा भी लिया। ऑफिसर शशांक शुक्ला ने इस प्रोजेक्ट में दुनिया की दिलचस्पी के बारे में भी चर्चा की। छात्रों को संबोधित करते हुए विद्यालय का भी धन्यवाद दिया। हमारी संवाददाता सौम्या मिश्रा ने डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर शशांक शुक्ला से भी खास बातचीत की है। क्या कुछ है वो भी दिखाता है।
एग्जीक्यूशन होता है उसका, तो उसके जो रिजल्ट होते हैं ना, क्योंकि वो क्या था ना, आपसे पूछते हैं एक्सपेक्टेड रिजल्ट क्या है, या वो गवर्नमेंट को परस्यू करेंगे कि हम ऐसा करेंगे तो ये हमारा एक फेज डेवलप होगा। बट एक्चुअल में क्या होता है ना, बहुत चीज़ें अलग होती हैं। तो हम वो जो चीज़ें यहाँ सीख रहे हैं ना, जब मैं स्पीकर था मैं वहाँ पे, और मुझे पता भी नहीं था प्रोसेस, मैं ऐसे ही गया था और मेरी एज 25 इयर्स थी और लास्ट बिल्कुल बाउंड्री पे था, मैंने एंटर किया और वहाँ पे जब मैंने चीज़ों को स्टार्ट किया, मैंने सीखा, तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो मैंने अपनी लाइफ में सीखी वो सबसे पेशेंस। ठीक है, किसी भी चीज़ को हैंडल करने के लिए, किसी भी चीज़ का सोल्यूशन निकालने के लिए, किसी पे बात करने के लिए पेशेंस बहुत ज़रूरी है।
और आज खास बातचीत में हमारे साथ मिस्टर शशांक शुक्ला, जो कि डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर हैं नमामि गंगे के, उनसे बातचीत करेंगे। सर, नमामि गंगे प्रोजेक्ट कोई छोटा प्रोजेक्ट नहीं है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट के बाद देश नहीं बल्कि पूरी दुनिया हमारी तरफ देख रही है। प्रधानमंत्री का विजन जो है वो बहुत ज़्यादा वाइड है इस प्रोजेक्ट के बाद और कहीं ना कहीं इस प्रोजेक्ट का एक अच्छा परिणाम भी हमें देखने को मिला है। जब आप इस प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, किस तरह की चुनौती आपने देखी और आगे दो हज़ार तेईस में इस बार क्या कुछ नया होने वाला?
घाटों की स्वच्छता, तो उसके लिए मोदी जी ने एक ऐसा फंड क्रिएट किया जिसमें बहुत सारे कंट्रीज़ ने सपोर्ट किया। अब तो डोनेशंस भी लोग करते हैं और उसका पैसा भी नमामि गंगे में आता है। तो उससे क्या हुआ कि जो हमारी मेन गंगा की स्ट्रीम थी वहाँ पे लोगों को सबसे पहले अवेयर करना शुरू किया। उसमें हमारा सबसे बड़ी जो एक कड़ी थी, जो क्योंकि हम आज एम में हैं और उसकी बात कर रहे हैं, तो यूथ के बिना ये अधूरा था। तो हमने involvement of youth in Namami Gange programme को शामिल किया और प्रधानमंत्री जी के आह्वान से कई सारे मिनिस्ट्रीज़ ने साथ मिल करके, जिसमें हमारे गंगा दूत, गंगा प्रहरी और स्पेयर हेड सदस्य, ये सारे लोगों ने मिल करके एक एक अलग जगह गंगा स्वच्छता के लिए सबसे बात करना, लोगों के बीच में जाना, गांव में आखिरी व्यक्ति के पास पहुंचना और उनको ये बताना कि हमारे जीवन में गंगा के पानी की क्या महत्वता है और आगे आने वाले भविष्य में जब हम आगे बढ़ रहे हैं तो जो विश्व युद्ध की जो स्थितियां बन रही हैं और आगे भविष्य में विश्व युद्ध होगा वो जल के लिए होगा। तो हमें इसके संरक्षण के लिए क्या करना चाहिए, कैसे हमको जागरूक होना चाहिए। तो सबसे बड़ी बात है ना कि एक जो बिहेवियरल शिफ्ट होता है हमारा, वो एक बहुत लंबे समय से, लंबे समय के बाद होता है। 20 साल 30 साल लगते हैं, अचानक से आप कोई चीज़ नहीं बदल सकते हो। लेकिन फिर भी जो हमारी जो मंत्रालय से जो निर्देश प्राप्त होते थे, जो हमारी टीम काम करती थी ग्राउंड पे, जिन्होंने काम किया, उन्होंने ये चीज़ पॉसिबल कर दिखाया। और उसके बाद जो दूसरा चैलेंज सबसे ज़्यादा था कि जो हमारा सीवर का पानी है, जो फैक्ट्रियों का दूषित पानी है, उसको कैसे हम रीयूज़ कर पाएँ। तो उसके लिए जल शक्ति मिनिस्ट्री ने एक पूरा एक नया एसटीपी, जो एसटीपी होता है जहाँ पर हम गंदे पानी को ले जा करके वहाँ साफ़ करते हैं और फिर मेन धारा में जो भी नदी है, तो मैं गंगा की बात कर रहा हूँ, गंगा नदी में फिर प्रवाहित करते हैं, ताकि वो जो दूषित जल था वो उसकी जो बायोलॉजिकल डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसका लेवल बढ़ चुका होता है, तो उसमें रहने वाले जो मछलियाँ हैं, जो उस पर निर्भर होने वाले जो गांव के आसपास के लोग हैं, उनको वो नुकसान ना करे, बहुत सफल होंगे। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर जुड़े हुए थे, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से प्रधानमंत्री के जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट है उसको सफल बनाने में ये लोग भी काम कर रहे हैं। साथ ही इन्होंने सबसे ज़्यादा दरख्वास्त यूथ से की है, क्योंकि नई सोच है, अगर नई सोच ज़्यादा पड़ेगी तो चीज़ों में बदलाव और बड़ा देखा जाएगा। तो इस आज खास बातचीत में इतना ही। के न्यूज़ देखते रहिए।